आज हम चैप्टर 3 आपव्यू में exercise 3.1 करेंगे तो हमने पिछले वीडियो में आपव्यू किये पिरकार उनके definitions के बारे हम डिसकस कर चुके हैं तो तरस्णवली 3-10-1 को देखते हैं इसमें प्रस नमबर 1 इसमें आपव्यू दिया हुगा है इसमें हमको आप में के कोटी चाहिए ग्याद करना है तो यहाँ पर हम देखते हैं कि नमबर अवरोस कितनी है नमबर अवरोस एक दो तीन तो नमबर अवरोस हैं आपकी तीन और नमबर अवर कॉलम्स नमबर अवर कॉलम्स कितनी हैं आप और एक दो तीन और यह चार तो चार कॉलम्स है ठीक है तो आप दो कोटी क्या हो जाएगी थ्री इंटू फोर दूसरा इसमें अवयवों की संख्या तो आपकी जो कोटी यह थ्री भाई फोर कितना हो जाएका ट्वल्फ अवयवों की संख्या कितनी हो गई ट्वल्फ तीसरा कॉस्टन है इसमें हमको इस अवयवों के मान बताना है तो हम इसका तुल्णा इससे करते हैं ए बन बन, ए बन टू, ए बन थिरी, ए बन फोर, ए टू बन, ए टू टू, ए टू थिरी, ए टू फोर, ए थिरी बन, थिरी टू, थिरी थिरी, थिरी फोर तो यहां देखना आप लोग कि पहला suffix जो है वन पहली रो में fix है और यह क्या vary कर रहा है second suffix vary कर रहा है one two three four दूसरे रो में दो पहला suffix दो लिखा हुगा है और दूसरी suffix one two three four है तीसरे रो में पहला suffix three लिखा हुगा है तो इससे हम तुलना करते हैं तो हमको फाइंड करना है ए वन्थिरी तीज़ नमबर का एलिमेंट है यहां पर तीज़ नमबर का एलिमेंट कौन सा है इसकांसा कितना हो जागा नाइंटीन फिर हमको पूछा है ए टू बन एटू बन कहां पर है शेकंड रो का पहला एलिमेंट तो यहां पर शेकंड रो का पहला एलिमेंट क्या है थाटी फाइब फिर इसके बाद कौसन है ए थिरी थिरी ए थिरी ए थिरी ए थिरी थिरी कौन सा एलिमेंट है यहां पर तो इस पर कौन सा एलिमेंट हो जागा माइनस फाइब फिर इसके बाद है ए टू फूर तो ए टू फूर आप देखो कहां पर पोजिशन में है यहां पर और यहां पर कहां पर है जहמהकी इसके बाद है आपका ए यह। through tp3 की पॉझितन कहां पर है यहां पर यह है और यहां पर कहां है यह तरह गोजाए का 5 by 2 तो यहां को फेर के आंसर से इस तरह से आपको कॉस्शंज की प्रैक्टिस करना है अब अगला क्वस्टन है इसमें हमको किसी आप यू में 24 आप यू में 24 आप यू में तो इसकी कोटी क्या का सम्भाव है तो अगर आप यू में 24 इसकी कोटी क्या समभा हो सकती है 321ड finishes जिसमें एक रो हो चोविस कालम को ठीक है और हो सकता है है तो से टिवाइट करें तो ठीक है इसके बाद 3 से भी डिवाइड होता है 3 इंटू 8 8 इंटू 3 4 इंटू 6 6 इंटू 4 ठीक है कुल इनके आपकी संभावना कितनी है इतना है ठीक है किसी भी आप विव अगर 24 अभयव हैं तो उसमें आप विव की जो कोटी होगी वह कुल इतनी संभावना है ठीक है इसके बाद आगी जाएंगे तो आपको प्रिवीट होने लगेगा कौसर नमबर फिरी इसका सालूसन है किसी आप विव में 18 विव हैं तो इसकी कोटी क्या होगी तो 18 है तो कोटी क्या होगी बनवाई 18 या 18 वाई 1 ठीक है 2 वाई 9 9 वाई 2 3 वाई 6 6 वाई 3 तो कुल इसकी संभावना आपको लिखाए इतना ही संभाव हो है इसके आगे संभाव नहीं है ठीक है और यदि इसमें 5 अभयव हों यदि आप विव में 5 अभयव हों तो कोटी क्या संभाव होगी 1 इंटू 5 5 इंटू 1 क्योंकि 5 में और आप किसी संख्या से डिवाइड नहीं कर सकते इसलिए इसकी कोटी 2 ही संभाव हो है ठीक है अब हमको एक 2 वाइटू आविव की रजना करना है इसकी कोटी क्या है और टू बाइटू इसका में लोग कैसा होगा यह a11 a12 a21 a22 ठीक है और क्या दिया हुआ है aij equal i plus j का whole square upon 2 तो हमको a11 find करना है तो 11 कैसा होगा i की value रखती और j की value रखती तो 1 plus 1 का whole square upon 2 कितना हो जाएगा 2 का whole square 4 upon 2 एक वाल कितना 2 A 1 2 1 2 यहने I equal to 1 और J equal to 2 इसका whole square upon 2 कितना हो जाएगा 3 का square 9 upon 2 A 2 1 तो I equal to 2 रग दिया और J equal to 1 रग दिया upon 2 कितना हो जाएगा 9 upon 2 और A 2 2 तो I equal to 2 और J equal to 2 कितना हो गया 4 4 का square 16 upon 2 कितना 8 ठीक है तो यहाँ पर जो answer आएगा कितना हो जाएगा A 1 1 A 1 1 कितना put करेंगे 2 A 1 2 A 2 कितना है 9 Y 2 A 2 1 कितना है 9 Y 2 और A 2 2 कितना है 8 यह आपका answer हो गया clear इसी प्रेकास से आपको second और third question कर सकते हैं तो इसको करके हमको इसको चेक कराएंगी अब हमको इसमें X,Y,Z के मान ग्याद करना है तो यहाँ बच्चे देखें इसमें आपको पहले matrix और दूसरे matrix तुल ना करना है तो हम देखते हैं यहां पहला इसका अब Y लिखा होगा है और इसके पहला अब्यवक क्या लिखा होगा 4 तो Y equal To कितना हो जाएगा 4 ठीक है और यहाँ पर X लिखा होगा है और यहाँ पर X लिखा होगा होगा तो X equal To compare करने पर 1 और यहाँ पर 3 लिखा हुगा है और यहाँ पर Z लिखा हुगा है तो Z equal to 3 जिसका solution हो गया ठीक है यह पहले question का solution हो गया दूसरे में हम देखते हैं X plus Y equal 6 ठीक है और 5 plus Z equal to 5 और X into Y equal to 8 यह compare करने में देखता हूँ तो इसमें आपको clear है Z equal to कितना हो जाएगा 5 minus 5 0 तो Z equal to 0 हो गया अब इसमें हमको X plus Y equal to 6 दिया है और X into Y equal to 8 दिया हुगा है तो आपको इसको 2 बेरेस वाला है तो इसको सरल करना पड़ेगा तो हम देखते हैं यहाँ पर Y equal to हो जाएगा 8 upon X अब इस Y का मन सभीका number 1 में रख दिया तो X plus 8 upon X equal to 6 इसको सरल करें तो यह हो जाएगा X अबर गे और X का 6 में कोड़ा करें तो minus 6X plus 8 equal 0 तो यह आपका क्या मिल गया? वर्गे समीकरन वर्गे समीकरन है अब वर्गे समीकरन को factorize करना पड़ेगा तो आपको 6 को दो पार्स में डिवाइट करना है जिसमें दोनों का सम 8 आता है और multiplication 8 आता हो और सम 6 आता हो तो हम देखते हैं कि X स्क्यार minus 2X minus 4X plus 8 equal 0 X कामा निकल गया X minus 2 और इसमें minus 4 कामा निकला तो X minus 2 equal 0 X equal minus 2 X minus 4 equal 0 इसका मलग X equal to 2 and 4 यह X के दो मान पासेवल है 2 and 4 तो आपको X की जब रहे लूप आचल लगई है तो Y equal to कितना हो जाएगा 8 अधि X का मान 2 रखते हो तो 4 और यदि X का मान 4 लेते हैं तो 2 ठीक है हमको यदि X का मान 2 लेते हैं जैसे X, Y, Z के मान होंगे यदि X का मान 2 लेते हैं तो Y का मान 4 और Z का मान 0 रहेगा और अधि X का मान 4 लेते हैं तो Y का मान 2 और Z का मान 0 तो इस प्रकार से यह आंसर होंगे ठीक है तो इसको सभी बच्चे नूट कर लें इसी प्रकार से तीसरा कॉस्तन भी आपको करना है तो तीसरे कॉस्तन के लिए आपको यह तीसरा आंसर है X प्लस Y प्लस Z इकल नाइन X प्लस Z इकल टू 5 Y प्लस Z इकल टू 7 तो यदि हम X प्लस Z 5 X प्लस Z इकल टू 5 रख देते हैं तो Y इकल टू कितना हो जाएगा 9 माइनस 5 कितना हो गया 4 और y plus z हम 7 रखते हैं तो x equal to केतना हो जाएगा 2 और x कमान 2 और y कमान 4 रखने पर 6 घटा देंगे तो z equal to हो जाएगा आपका 3 यह आपके आंसर आ गए तो तीनों हमने question कर दिये हैं तो इसको अच्छे से note कर लो और अब हम अगले question पढ़ाते हैं अगले question में questions लिखे हुए यह आप्जेक्टर टाइप questions तो तो बहुत ही simple है इसको आपको अभी अपने जाएसे पहला वैसे इसमें ABCD का मान गयाद कर सकते हैं यह आप कर लेंगे आठे में आपको वर्गे अपयों दिया है तो इसमें हमको चैर बिकल्ब दिये तो इसमें चुनना है कौन सा बिकल्ब साही है तो हम देखते हैं कि वर्गाप व्यू में नमर आफ रोस और और नंबर आफ कॉलम्स दोनों ब्रावर होते हैं इसकर सई आंशर क्या हो चाहिए कि M एकल टू एन च्वान मंने योग में समान इसको बरावर करके जैसे इसको करके आप इसके आएंसर देख सकते हैं दसवे कॉस्सन में आपको तो 3 by 3 कोटी के ऐसे आप वियू कि कुल कितनी संक्षा होगी जिनकी प्रतेक प्रविष्टी 0 बनो तो हर 3 by 3 कोटी का वियू होता है उसमें 9 अभयव होते हैं 9 elements होते हैं तो हर element को पर या तो 0 रख सकते हैं या 1 तो इसका जो आंसर होगा 2 into 2 9 times तो 2 की पावर 9 जिसका आंसर होगा और 2 की पावर 9 कितना होता है 5 बंट 2 तो इसका सही आंसर कितना हो जागा 5 बंट 2 ठीक है तो जी आपकी exercise complete होती है Thank you